नमस्कार, Akhbar Jagat में आपका स्वागत है। दुनिया की सबसे बड़ी निजी गैर लाभकारी संस्था बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को स्वच्छ भारत अभियान के लिए सम्मानित करने वाली है। इसी बीच कुछ लोग कश्मीर की स्थिति को लेकर फाउंडेशन से अवार्ड नहीं देने की मांग कर रहे हैं। सोमवार को jistice for all गठबंधन के करीब फ्री कश्मीर टी शर्ट पहने हुए कई लोग गेट्स फाउंडेशन के मुख्यालय पहुंचे और एक लाख हस्ताक्षर की हुई याचिका डाली। इसमें कहा गया कि दुनिया की सबसे बड़ी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को modi को सम्मानित नहीं करना चाहिए। हम बेहद निराश हैं। फाउंडेशन एक ऐसे व्यक्ति को सम्मानित कर रहा है जिसने भारत में मानवाधिकारों का उल्लंघन किया है। इस विषय में गेट्स फाउंडेशन द्वारा बयान दिया गया कि modi को भारत में 50 करोड़ लोगों को स्वच्छता मुहैया कराने के लिए सम्मानित किया जा रहा है, जिससे यह साफ हो गया कि भारत के आंतरिक मामलों से कोई लेना देना नहीं है। गेट्स फाउंडेशन हर साल संयुक्त राष्ट्र महासभा के साथ 24 और 25 सितंबर को वैश्विक असमानता पर कार्यक्रम करता है। रिपोर्ट Akhbar Jagat.